आपका हमारे यूट्यूब चैनल में स्वागत है। आज हम आपको इस वीडियो में bcsakhi योजना के बारे में एक नई जानकारी आप लोगों को देने वाले हैं, तो जिसके लिए वीडियो पर शुरू से लास्ट तक बने रहेगा। चैनल पर नया है जल्दी चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस करें। इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों के पास शेयर भी करें ताकि सभी को इस बारे में जानकारी मिल सके। तो आज हम आपको इस वीडियो में bcsakhi योजना के बारे में बताने वाले हैं कि सबसे पहले तो हम आपको बता दें कि एक कमेंट आया था, तो हमारी बहुत ही पुराने सब्सक्राइबर हैं और यहाँ पर उन्होंने पूछा था कि मैम हमारे यहाँ ब्लॉक में ऑफिस मिलेगी बीसी सखी को या कहाँ मिलेगी, कहाँ उसको काम करना है, कहाँ बैठना है, तो वही उन्होंने पूछा था कमेंट बॉक्स में। तो इसीलिए मैंने ये वीडियो बनाया आप लोगों को जानकारी देने के लिए। हमें लगा कि आप सभी को बता देना चाहिए इसके बारे में, हो सकता है बहुत सारे लोगों को इस इस बारे में कन्फ्यूजन हो, तो चलिए उसी के बारे में आज हम इस वीडियो में बात करने वाले हैं।
सबसे पहले तो हम आपको यहाँ पर बता दें कि जिन लोगों के मन में ये कंफ्यूजन है कि bc सखी को जब सारा प्रोसेस यहाँ पर ब्लॉक से हो रहा है, ठीक है, ब्लॉक से जब सारा प्रोसेस हो रहा है तो लोगों की यही लग रहा है कि हमें ब्लॉक में ही रह करके काम करना पड़ेगा, ठीक है। तो देखिए, सबसे पहली बात तो हम आपको बता दें, ब्लॉक से आपका प्रोसेस हो रहा है, ठीक है, लेकिन ब्लॉक में आपको काम नहीं करना है, ना तो आपको कोई भी ऑफिस मिलने वाली है ब्लॉक में, ठीक है। ये कंफ्यूजन तो आपको दूर हो गई होगी कि आपकी जो बीसी सखी बनेंगी महिलाएं, उनको ब्लॉक में थोड़ी ना वर्क करना है, उनको वर्क करना है अपने ग्राम पंचायत में। जिस भी ग्राम पंचायत की आप निवासी हैं, उसी ग्राम पंचायत में आपको एक ऑफिस मिलेगी, वहीं पर रह कर के आपको काम करना है और अपने गांव के लोगों को बैंकिंग सुविधाओं से जोड़ना है, लोगों को लोन वगैरह मुहैया करवाना है और जो भी उनकी परेशानियां हैं उनको दूर करना है, ठीक है। बैंक से रिलेटेड कुल मिलाकर के bc सखी जो है बैंक से रिलेटेड सारा काम करेगी इसमें, ठीक है। और उसके बाद ब्लॉक में कंफ्यूजन दूर हो गई है कि ब्लॉक में नहीं बैठना है bc सखी को, bc सखी को अपने ग्राम पंचायत में ही रह करके सारा काम करना है और बैंक से लेन देन कराना है, ठीक है, गांव वालों का अपने। और गांव वाले जो भी हैं आपके, यानी कि ग्राम पंचायत में जितने भी सदस्य हैं, तो उन लोगों का जो भी पैसे का लेन देन होगा वह bc सखी ही करेगी, ठीक है। इसीलिए आपको नियुक्त किया जा रहा है ताकि लोगों को परेशानियां ना हो, लोगों को बैंक तक ना जाना पड़े, bc सखी के माध्यम से उनके पैसे का लेन देन कंप्लीट हो जाए। जो लोग लोन वगैरह के लिए परेशान हैं उनको लोन भी आसानी से मिल जाए। तो यही सारा इसमें प्रोसेस है, ठीक है। तो आप लोगों को समझ में आ गया होगा कि bc सखी को वर्क आखिर कहाँ करना है। आप लोग ये बिल्कुल ना सोचिए कि आपको ब्लॉक में रह करके काम करना है। मैंने दोबारा से हम आपको बता दे रहे हैं कि अपने ग्राम पंचायत में ही रहकर काम करना है और वहीं पर आपको ऑफिस मिलेगी। तो आप लोगों को जानकारी समझ में आ गई होगी। ये जानकारी आप लोगों को कैसी लगी कमेंट करके हमें ज़रूर बताएं। और जिन्होंने ये कमेंट किया था उनका कमेंट तो हम नहीं दिखा पाए, लेकिन आप बताइएगा कि आपको ये जानकारी कैसी लगी। और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों के पास शेयर भी करें ताकि सभी लोगों को इस बारे में जान सकें। मिलता है नेक्स्ट वीडियो में फिर किसी नई योजना के बारे में जानकारी लेकर के। इसी के साथ ही मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching my video. Like, share, comment and subscribe. Thank you.